पातियां वो चुका है जोकि भीड़ भार बहुत जादा थी वोवर क्राउड हो जाने की वैसे कुछ मुश्किले आई लेकिन दीरे दीरे सब कुछ खैरियत से हो गया इन तीन तस्वीरों में पुर्वांचल के माफिया मुखतार अंसारी की पूरी कहानी सिम्टी हुई है ये वही मुखतार अंसारी था जो चार सो गाड़ियों के गाफिले पर चलता था लेकिन आज गाजियपूर में चार कंधों पर माफिया का खौव, रुत्वा और धबंगई कब्र में दफन हो गई ये वही मुखतार अंसारी था जिसके इशारे पर बीजेपी विधायक प्रिश्नानंद राय को दिन दाहाडे चार सो से ज्यादा गोलिया मारी गई थी जिसके चलते मुखतार साल दो हजार पांच में मरते दम तक जेल में कैद रहा था ये वही मुखतार अंसारी था जिसकी मूचों का ताव देखकर शासन और प्रशासन में मौजूद अधिकारियों के पसीने चूप जाते थे लेकिन बीजेपी सेकार के आने के बाद मुखतार के माफिया राज का ऐसा अंध चुरू हुआ कि देखते ही देखते मुखतार अंसारी उसके परिवार और उसके करीबियों की 650 करोर से ज्यादा संपत्तियां तबाह कर दी गए इन तीन तजवीरों में माफिया मुखतार के 65 मुकद्मों का ऐसा माफिया नामा है जो साबित करता है कि पुर्वांचल से माफिया राज खत्म हो चुका है 65 गुना चार सो गोनियों का मुखतार नामा जिसका नाम सुनकर बड़े बड़े लोगों को हार्ट अटेक हा जाता था वो माफिया मुखतार अंसारी हार्ट अटेक से मर गया जिस गाजिपुर में माफिया मुखतार की दूती बोलती थी उसी गाजिपुर में मुखतार के जनाजे में उसकी पत्नी उसका बड़ा बेटा अब बास अनसारी शामिल तक नहीं हो पाए जनाजे में हुदंड मचाने वाले समझ ही नहीं पा रहे हैं कि यूपी बदल चुका है, माफिया खत्म हो चुका है पातिया हो चुका है, त्योंकि भीड़ भार बहुत जादा थी ओवर क्राउड हो जाने की वैसे कुछ मुश्किले आई लेकिन दीरे दीरे सब कुछ खेरियत से हो गया जो समर्थक आयत है, उनको क्या पिल करेंगे कुछ नहीं, वो सब मट्टी आज दे लें, कल दे लें, जब चाहे आके फातिया पढ़ने मजार पे मत्टी दालने उफातिया पढ़ने से कौन सी रोख है, लेकिन एक बार एक साथ जाके हो लड़बाजी ये मुनासिब नहीं है समर्थकों से क्या पिल करेंगे, जो उनके आयत है, कापी बड़ी संक्याम, उनसे क्या पिल करते हैं, किस तरह की पिल करते हैं सांती व्यवस्ता बना के रखें, और जिन लोगों ने हुरदंग करने का प्रियास किया है, सभी की वीडियोग्राफी हुई है, ऐसे लोगों को चिन्नित किया जाएगा, जिनके द्वारा आचार सहिता का उलंगन करके किसी तरह की नारेबाजी की गई है, उनके वुरुद लगभग 61 साल का बहुबली माफिया अंसारी मर चुका है, मुक्तार के अंत के साथ ही उसके गुनाहों की लंबी चौड़ी केसों की लिस्ट में एक ऐसा केस भी है, जो हकीकत में मुक्तार के अंत की सबसे बड़ी वज़ा माना जा रहा है, मुक्तार से जोड़ा ये केस था बीजेवी विधायक क्रिश्नानंद राय का हध्याकान साल दो हजार पांच एक के फोटी सेवर और चार सो राउंड फाइरिक लगातार 26 साल तक पूर्वान्चल में गदर मचाने वाले मोकतार अंसारी पर वैसे तो 61 से ज्यादा आपराधिक मामले थे लेकिन साल 2005 में जिस तरह से बीजेवी विधायक क्रिश्नानंद राय के हध्या होई उसने पूरे उत्तर प्रदेश को हिला कर रख दिया था क्रिश्नानंद राय के हध्या यतने खौफनाग तरीके से होई कि उसके बाद से लोग माफिया मुखतार के नाम से ही कापने लगे थे हम आपको बताते हैं कि साल 2005 में बीजेवी विधायक क्रिश्नानंद राय हध्याकान को अंजाम कैसे दिया गया क्रिश्नानंद राय हध्याकान को जिस वक्त अंजाम दिया किया उस वक्त माफिया मुखतार जेल में बन था लेकिन इस हध्याकान का मास्टर्माइन मुखतार को माना किया मुखतार के जेल जाने के बाद क्रिश्नानंद अपने ओपर हमले को लेकर लापरवा हो गए थे 29 नवंबर 2005 घाजीपुर के करीमुदीन इलाके के सेनाडी गाउं में एक क्रिकट मैच के उद्गाटन करने के लिए क्रिश्नानंद राय निकले शाम चार बजे के आसपास जैसे वो अपने गाउं गोडर लोट रहे थे तो बसनिया चटी पर उने खेर लिया गया और एक के 47 से अंधा धोन फारिंगी गए करीब 400 गोलिया चलाई हैं क्रिश्नानंद राय समेट 6 लोग के समले में मौके पर ही मारे गए क्रिश्नानंद राय के शरीर से सरसथ गोलिया निकाली गए भले ही साल 1980 में मुकतार ने क्राइम की दुनिया में कदम रखा लेकिन 1990 से लेकर 2005 तक पुरुवांचल वासियों ने मुकतार अंसारी के उस काफिले को भी देखा है जिसमें उसके गुरगे खुलेयाम हतिया लहराते हुए जाते थे किसी की हिमाकत नहीं होती थी कि मुकतार अंसारी के काफिले को रोख दे आज पुरुवांचल वासियों ने मुकतार अंसारी को चार कंदो पर अंतीम यातरा करते हुए देखा जिसके बाद पुरुवांचल के कई घरों में खुसी की लहर दोड़ गई क्रिश्णानंद राय के हत्या सामान में हत्या नहीं थी कहा जाता है कि हमलावरों में से एक हनुमान पांडे ने क्रिश्णानंद राय की जुटिया काटली थी बात में उसी दौरान का एक आडियो सामने आया जिसमें मुक्तार जेल से ही एक माफिया से बात कर रहा है मुक्तार और अभैसिंग के बीच बात्चीत हो रही है। ऐसा दावा किया गया है। को आरोपी बनाया गया था। 2017 में जब योगी आदितनात के हाथ में सुबे की कमान आई उसके बाद योगी सरकार ने माफियाओं के खिलाफ एक्षन सुरू किया। और इस एक्षन के तहत ही मुक्तार अंसारी पे जो 66 मुकदमे दर्शने उनमें से 8 मामलों में मुक्तार अंसारी को सजा हुई और बाकी मामले अभी भी कूट में पेंडिंग है। इस सत्याकांड से पूरा पूर्वान चल दहल उठा था और यही वारदात मुक्तार अंसारी के लिए काल बन गए और अंजाम यह हुआ कि वो कभी भी जेल से बाहर नहीं आ सका। की बदाईयों का ताता लगा हुआ है। की पत्ली ने बाबा विश्वनात के दर्शन किये और कहा कि आज उनके लिए होली का तेवार है। रिश्णानंद राय की हर्थ्या के बाद मुक्तार अंसारी जरायम की दुनिया का बेताज बादशा बन चुका था। 26 साल तक मुक्तार अंसारी ने पूर्वांचल में जम तर्गदर बचा है। पाँच बार बिधायक बना, 65 से ज़ादा आपराधिक मामरी दर्च हुए, जेल के अंदर रहते हुए भी जम कर पैसा कमाया और रुकबा बढ़ाया। लेकिन आखिर में मुक्तार अंसारी का भी वही अंजाम हुआ, जो एक माफिया का होता है। पुर्वांचल की राजनीती में मुक्तार अंसारी का कद कितना बढ़ा था, आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि मुक्तार अंसारी जिसे चाहता था, वही चुनाओ जीतता था, और जिसे वो ना चाहता था, वो चुनाओ हार जाता था। लेकिन 2017 में योगी आदितनात जैसे ही मुख मंत्री बने उत्तर प्रदेश के उसके बाद पुरुवांचल की राजनीती में मुक्तार अंसारी का कद लगातार गिरता रहा पंजाब की जेल में जहां मुक्तार अंसारी विलचेर पर घुमा करता था उत्तर प्रदेश में जैसे ही मुक्तार अंसारी आया वो अपने पैरो पर खड़ा हो गया क्योंकि मुक्तार अंसारी को भी मालुम चल गया था कि अब उसका दुर दिन आने वाला है मुक्तार के अंत की कथा 2005 में ही लिखते गई थी माफिया मुक्तार ने ऐसी गलती कर दी थी जो उस पर 19 साल तक भारी पड़ी क्रिश्णानंद राय के हत्या के आरोपी बने मुक्तार अंसारी ने सत्याकान को अंजाम क्यों दिया था इसके पीछे भी आरोप पत्र में एक बड़ा कारण बताया क्या है दरसल मुहम्दाबाद सीट से लगातार अफजाल अंसारी चुनाव जीतते आ रहे थे और इस बार उन्हें क्रिश्णानंद राय ने चुनावे शिकस्त दी थी और हार का ये सद्मा मुखतार और अबजाल अंसारी बरदाश्ट नहीं कर पा रहे थे आरोप है कि इसी को लेकर मुखतार अंसारी के इशारे पर प्रिश्णानंद राय के हत्या करती गई मुखतार का जनाजा पुर्वांचल में माफिया राज के अंध की दस्वीरे दिखा रहा है ये कहना जरा भी घलत नहीं होगा जिस माफिया राज से जनदा खौफ खाते थी वही माफिया राज अब यूपी सरकार से खौफ खा रहा है साल 1990 से लेकर साल 2010 तक जिस मुखतार अंसारी का पुर्वांचल के राजनीती में सिक्का चलता था आज उसी मुखतार अंसारी के अंतिम यातर में उसकी पतनी आपसा अंसारी सामिल नहीं हो पाई यहां तक कि उसका बेटा अब्बास अंसारी भी शामिल नहीं हो पाया क्यूंकि वो कासगन जेल में बंद है हाई कोट से लेकर सुप्रीम कोट का दर्वाजा खट-कटाया लेकिन अब्बास अंसारी को इजाजत नहीं मिली कि वो अपने पिता के अंतिम यात्र में शामिल हो पाया मुक्तार अंसारी के खिलाफ क्रिश्णा नंद राय के हत्या, कोईला व्याबारी नंद की शोर रूंटा के अबरण और हत्याकान में एक हजार एक्ट्यावन बटे दो हजार साथ नंबर का मुकत्मा लिखा गया था घाजी पूर की MPMLA कोट ने इस मामले में मुक्तार अंसारी को 10 साल की सजा सुनाई थी और 5 लाख रूपे का जुर्माना भी लगाया था मुक्तार अंसारी कानून के ऐसे चक्रवियों में फसा कि यूपी से लेकर पंजाब तक उसमें जील बट ली और कई पैत्रे आजमा है लेकिन तमाम पैत्रों के बावजूद उसे सलाखों की कैद से आजादी नहीं मिल सकी और आखिर में उसकी मौत हो गए और घाजी पूर से पूरे यूपी में गदर मचाने वाला माफिया कब्र में दफन हो गया झाल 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 झाल